नमस्कार दोस्तों, Civilstap में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है अजय। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे एवं पूर्ण रूप से आनंदित भी होंगे। तो चलें दोस्तों, आज की इस वीडियो को आरंभ करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारा चर्चा का विषय होगा, अभी हाल ही में हिमाचल में जेबीटी की परीक्षा हुई थी, उसमें जो हिंदी पूछी गई थी, हिंदी के तीस प्रश्न पूछे गए थे। तो उन प्रश्नों के उत्तर हम यहाँ पर देखेंगे, क्या उत्तर होंगे और अगर वो प्रश्न का उत्तर वो है तो क्यों है, जो भी उत्तर आया है उसके पीछे परिभाषा भी हम देखेंगे। इसलिए पूर्ण रूप से विश्लेषण किया गया हिंदी के पेपर का, ये सहायक होगा। जो विद्यार्थी इस परीक्षा को देकर आए हैं तो उनको यह अनुमान हो जाएगा कि हमारे कितने अंक आ रहे हैं, जो हम प्रश्न कर कर आए हैं परीक्षा में, क्या वो सही है कि गलत है, अगर गलत है तो क्यों गलत है। ठीक है, इससे क्या होगा, भविष्य में अगर आप कोई हिंदी की परीक्षा देंगे तो आपको ये याद रहेगा कि यहाँ पर मैंने ये गलती की थी, भविष्य में मुझे ये गलती नहीं करनी है। ठीक है जी, तो चलें आज की वीडियो को आरंभ करते हैं। और सिर्फ जेबीटी वालों के लिए नहीं, ये जो हिंदी व्याकरण, जो भी विद्यार्थी हिंदी व्याकरण पढ़ रहे हैं, जो हिंदी व्याकरण संबंधित कोई भी परीक्षा देने वाले हैं, तो उन सब के लिए वीडियो सहायक सिद्ध होने वाली है। इसलिए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें, शेयर जरूर कर दें ताकि और भी विद्यार्थी इस वीडियो को देखकर लाभ प्राप्त कर सकें। ठीक है जी, चलें तो करते हैं वीडियो को आरंभ। सर्वप्रथम देखेंगे, पहला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया था आपसे। पहला प्रश्न था कि मुझसे चला नहीं जाता, वाक्य का भेद हमें बताना था। कृतवाच्य है, कर्मवाच्य है, या भाववाच्य है, या करणवाच्य है। अब देखें यहाँ पर मुझसे चला नहीं जाता, तो चला नहीं जाता क्या है, भाव है, चला नहीं जाता। ठीक है, मतलब कि इसमें क्या भावना है कि मुझसे ये काम नहीं किया जाता, मतलब भाव की प्रधानता है। ठीक है, तो भाव की प्रधानता, तो इसका उत्तर क्या आएगा, भाववाच्य। और भाववाच्य कहां पर होता है, जहां पर कर्ता, ठीक है, और कर्म की प्रधानता नहीं होती है। कर्ता और कर्म की प्रधानता नहीं होगी, वहां पर भाववाच्य होगा। तो किसकी प्रधानता होती है, नाम से ही यहां पर पता लग रहा है कि यहां पर क्या होगा, भाव की प्रधानता होगी। ठीक है, तो इसलिए इसका सही विकल्प हमारे पास होगा भाववाच्य। ठीक है जी, चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मेरा भाई होशियार है, उद्देश्य छाटिए, यहाँ पर गलत हो गया, छोटिए, उद्देश्य छाटिए, इसमें से उद्देश्य देखना था हमें। ठीक है, मेरा भाई होशियार है, तो विकल्प थे मेरा भाई, भाई है या होशियार। अब देखें उद्देश्य और विधेय। उद्देश्य क्या होता है, जिसके बारे में बात की जाए। उद्देश्य क्या होता है, जिसके बारे में बात की जाए, उद्देश्य हो गया, ठीक है। और दूसरा क्या होता है? विधेय, ठीक है। उद्देश्य, विधेय क्या होता है? जो उद्देश्य के बारे में, उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए, ठीक है जी, तो वो क्या हो गया? विधेय। अब देखेंगे मेरा भाई होशियार है, तो इसमें उद्देश्य क्या हुआ? ठीक है, ये उद्देश्य है, ठीक है, तो उद्देश्य क्या हुआ उसमें? उद्देश्य किसके बारे में बात हो रही है? मेरा भाई होशियार है। कौन होशियार है? मेरा भाई। तो मेरा भाई क्या आ गया यहाँ पर? उद्देश्य हो गया, ठीक है। और विधेय क्या हो गया? होशियार है, ठीक है। तो इसका सही विकल्प क्या था? मेरा भाई, विकल्प ए होगा, ठीक है जी। आगे चलते हैं, अघोष वर्ण छाटिए। अघोष वर्ण हमें देखना था, अघोष वर्ण कौन सा है? भ है, थ है, ल है या फिर ज है, ठीक है। घोष, अघोष, ठीक है, घोष मतलब सघोष भी बोलते हैं घोष को, और एक हो गया अघोष। तो अघोष वर्ण कौन से होते हैं? देखो अघोष वर्ण इसमें से विकल्प था थ। अब अघोष वर्ण कौन से होते हैं? अघोष वर्ण जो हो गए वो पहले दो, मतलब जो हमारा जो वर्ग होते हैं ना, ठीक है, हर एक वर्ग के पहले दो वर्ण जो होते हैं वो अघोष होते हैं, ठीक है, घोष होते हैं, क्षमा कीजिए, मतलब सघोष, अघोष नहीं, सघोष होते हैं, ठीक है। बाकी उसके बाद जो बाकी बचते हैं वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे? अघोष हो जाएंगे, ठीक है। तो इसमें से अघोष वर्ण आ गया घ, क्योंकि देखेंगे पहले वर्ण जैसे त वर्ण है, त थ, तो पहले दो वर्ण क्या हो गए? अघोष वर्ण हो गए, ठीक है। तो त और थो, ऐसे ही क ख च छ, ठीक है, इसको बोला गया है वर्ण, ठीक है जी। आगे चलते हैं, नासिक्य व्यंजन क्या है? नासिक्य व्यंजन कौन सा है इसमें से? झ, ङ, प या ह। तो नासिक्य व्यंजन क्या आएगा? तो इसमें विकल्प बी सही विकल्प होगा, ठीक है। मतलब नासिकीय व्यंजन वो होता है जहां पर वायु मुख से निकलने में अवरोध होता है और नासिका से वायु निकलती है, ठीक है। मुख से अवरोध होगा लेकिन नासिका से निकलने में उसकी छूट होती है, नासिका से आराम से निकलती है, ठीक है। वैसे हिंदी में न, म, ग और न ये जो है सारे के सारे नासिक के व्यंजन है। चलें आगे चलते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा हमें बतानी थी। व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? मेज, हिमालय, बुढ़ापा या आदमी। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी होती है? जो किसी किसी विशेष व्यक्ति और स्थान का जहां से हमें बोध होता हो उसको व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। क्या है इसमें? विशेष व्यक्ति, वस्तु और स्थान का बोध हो उसको बोला जाता है व्यक्तिवाचक, ठीक है। तो इसमें कौन सा विकल्प सही होगा? हिमालय, क्योंकि हिमालय क्या है? विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान का बोध। हिमालय क्या है? मतलब वो क्या है? विशेष है, पहाड़ है ना, विशेष पहाड़ है। अगर बोला जाता पहाड़ तो वो जातिवाचक आ जाता। तो यहाँ पर जो जो एक तरह से व्यक्ति दिखाया गया, व्यक्ति में मतलब कि महत्वपूर्ण, ठीक है, विशेष हिमालय को दिखाया गया, तो यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी हिमालय, ठीक है। उसके बाद है द्वित्व व्यंजन कौन सा है? द्वित्व व्यंजन हस्ताक्षर, दर्पण, स्वर्ण और अम्मा। तो इसमें से सही विकल्प जो होगा वो होगा अम्मा। द्वित्व व्यंजन कौन से होते हैं? जब दो समान व्यंजन इकट्ठे आते हैं और पहला व्यंजन हलंत हो जाता है। हलंत मतलब जैसे कि मान लीजिए ये क है, ठीक है, इसके नीचे हलंत मतलब कि ये क्या हो गया, आधा क भी बोलते हैं, ठीक है। तो जहां पर एक ही इसमें क्या होगा, एक व्यंजन का दो, मतलब एक व्यंजन दो बार आएगा और पहला व्यंजन जो होगा वो क्या होगा, हलंत होगा, आधा होता है, ठीक है, उसको बोला जाता है द्वित्व व्यंजन। मतलब द्वित, द्वि, द्वि से बना है तो द्वि मतलब दो बार, एक व्यंजन दो बार आएगा और जो पहले आएगा व्यंजन वो क्या होगा, हलंत होगा। यहाँ इसको याद रखेंगे। देखो जैसे उदाहरण यहाँ पर बताई गई है दिल्ली, ठीक है, दिल्ली। अब यहाँ पर दो वर्ण आए इकट्ठे, ल वर्ण आया और पहला वर्ण जो है वो क्या है, हलंत। ऐसे ही रस्सी, ठीक है, अब इसमें भी क्या है, आधा स है, तो ये क्या हो गया, हलंत हो गया। ठीक है जी, तो ये हो गए द्वित्व व्यंजन। आगे चलते हैं, निम्न में महाप्राण है। निम्न में महाप्राण कौन सा है, त, म, ठ या र। ठीक है, तो इसमें से महाप्राण आएगा ठ। ठीक है, महाप्राण ठ। महाप्राण कौन से होते हैं, जिनके उच्चारण में मुख से अधिक हवा निकलती है, मुख से अधिक हवा निकलेगी उनको महाप्राण बोला जाएगा। ठीक है, तो देखेंगे आप ठ, जब आप बोलते हैं ठ, क्या है कि जो है ऊष्म निकल रही है, ऊष्मा निकल रही है, गर्म हवा निकल रही है और ज्यादा वेग से निकल रही है, तो ये क्या हो गया, यहाँ पर महाप्राण हो गया। ठीक है, देखो त म बोल के देखेंगे आप, त म और र और ठ बोलेंगे, आपको खुद पता लग जाएगा, खुद प्रैक्टिकल करके देखिए। चले आगे है, निम्न में विस्मय आदि बोधक अव्यय नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में विस्मय आदि बोधक, विस्मय आदि बोधक, ठीक है, वाह वाह, बाप रे, क्योंकि, अरे, तो इसमें से हमें बताना था कौन सा विस्मय आदि बोधक नहीं है। ठीक है, तो विस्मय आदि बोधक देखो, वाह वाह विस्मय आदि बोधक है ये, ठीक है, बाप रे भी विस्मय आदि बोधक है, अरे भी विस्मय आदि बोधक है, सिर्फ क्योंकि ये विस्मय आदि बोधक नहीं है। ठीक है जी, तो ये विकल्प बिल्कुल सही होगा। ठीक है, विकल्प सी। आगे बढ़ते हैं, री कैसा स्वर है, व्यंजन स्वर है, हर्षव है, दीर्घ है, पलुत है। हर्षव, दीर्घ, पलुत, री कौन सा स्वर है, तो हर ये जो री आएगा वो हर्षव स्वर आएगा। हर्षव मतलब जिसको बोलने में कम समय लगता हो, और दीर्घ में दो मात्रा का समय लगता हो। ठीक है, तो हर्षव में क्या होगा, जिसको बोलने में सबसे कम समय लगता है उसको हर्षव बोला जाता है। तो री क्या है, हर्षव स्वर है। ठीक है जी, आगे बढ़ेंगे, संघर्षी व्यंजन का उदाहरण दीजिए। संघर्षी व्यंजन कौन सा है, प, ज, ट या च। तो दोस्तों इसमें से सही विकल्प जो होगा हमारे पास वो होगा च। ठीक है, संघर्षी व्यंजन वैसे तो मतलब जी उच्चारण इसमें क्या होता है कि संघर्षपूर्ण उच्चारण होता है, जिन जिस वर्ण का उच्चारण संघर्षपूर्ण या जिस व्यंजन का उच्चारण संघर्षपूर्ण होगा उसको संघर्षी व्यंजन बोला जाता है। ठीक है, वैसे तो संघर्षी व्यंजन जो हमारे पास श, स, श, श, ठीक है, और स और ह है। ठीक है जी, ये होते हैं संघर्षी व्यंजन। और उसके बाद क्या है, वर्णमाला के च वर्ग के प्रथम चार व्यंजन अर्थात च, छ, ज, झ को स्पर्श संघर्षी व्यंजन कहा जाता है। तो स्पर्श संघर्षी व्यंजन के अंतर्गत आ रहा है च। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, शुद्ध शब्द छांटो, इसमें से शुद्ध शब्द हमें छांटना था, आधीन, बीमारी, कवि, दरोगा। ठीक है, तो इसमें से शुद्ध शब्द कौन सा है? आप देखो इसमें से विकल्प जो होगा सी विकल्प सही विकल्प होगा। क्यों? क्योंकि आधीन कैसे लिखा जाता है? आधीन नहीं होता, अधीन होता है कि वह मेरे अधीन कार्य करता है। ठीक है, उसके बाद बीमारी, बीमारी कैसे लिखा जाएगा? इस प्रकार लिखा जाएगा ना बीमारी, क्योंकि इसमें छोटी की मात्रा लगाई है। कवि बिल्कुल सही है। और दरोगा क्या होता है? दारोगा, दरोगा नहीं होता, दारोगा होता है। ठीक है, तो सही विकल्प कवि, कवि इसमें से बिल्कुल सही लिखा गया है। चलो आगे चलते हैं। शचिंद्र का संधि विच्छेद बचाएं। शचिंद्र का शुचि इंद्र, शचि इंद्र, सदी इंद्र या सुचि इंद्र। तो देखें शचिंद्र, अब देखो शुचि इंद्र तो हो नहीं सकता, ठीक है, उसके बाद सदी इंद्र ये भी बिल्कुल नहीं हो सकता, सुचि इंद्र भी नहीं हो सकता, तो विकल्प क्या बचा? बी। तो शचि इंद्र बिल्कुल सही विकल्प है। और ये कौन सी संधि है? देखो यहाँ पर क्या है, बड़ी की मात्रा, आपको बताया था ना, बड़ी की मात्रा जहां पर आपको देखने को मिल जाए वहां पर क्या होती है? दीर्घ संधि। ठीक है, कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि कौन सी संधि है, तो दीर्घ संधि याद रखेंगे। ठीक है, पहचानने का सबसे आसान तरीका। उसके बाद है विसर्ग संधि से प्रश्न पूछा गया था, निफल की संधि क्या होगी? निराफल, निष्फल, निष्फल या निर्फल। अब देखो निराफल बिल्कुल नहीं होगी, निष्फल भी नहीं होगी, निर्फल भी नहीं होगी, तो सही विकल्प क्या है? निष्फल। विसर्ग संधि है ये निष्फल। ठीक है जी, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। संस्कृत के ऐसे शब्द जो कुछ परिवर्तन के साथ हिंदी में प्रचलित हैं उन्हें क्या कहा जाता है? जो हिंदी में परिवर्तन के साथ, ठीक है, तो तत्सम शब्द कौन से होते हैं? जो कि बिना परिवर्तन के हिंदी में प्रयोग हो रहे हैं, संस्कृत भाषा के शब्द, ठीक है, उनको तत्सम बोला जाता है। और जो परिवर्तन के साथ प्रयोग हो रहे हैं उनको बोला जाता है तद्भव शब्द। ठीक है, तो इसमें से सही विकल्प होगा तद्भव। उसके बाद तत्सम शब्द, इसमें से हमें बताना है कि तत्सम शब्द नहीं है, तो तत्सम शब्द इसमें से कौन सा नहीं है? कर्ण, जीव, चंद्र या आम्र। देखो कर्ण ये तत्सम शब्द है, ठीक है, और चंद्र भी तत्सम शब्द है, आम्र भी, ये संस्कृत भाषा के शब्द हैं सारे के सारे। जीव जो है ये, ठीक है, जीव जो है ये तत्सम शब्द नहीं होगा, क्योंकि क्या होता है, जीवा लिखा जाता है, ठीक है, जीव को जो संस्कृत भाषा में लिखा जाता है क्या लिखा जाएगा? जीवा।
ठीक है, जीभा, ये होता है संस्कृत भाषा का शब्द। तो ये हो गया तत्सम शब्द जीभा और तद्भव जीभ हो गया। ठीक है, उसके बाद आगे चलते हैं। निम्न में लुंठित व्यंजन हमें बताना था। लुंठित व्यंजन कौन सा होता है? एक ही व्यंजन है र। और लुंठित व्यंजन कौन सा होता है? जहां जिसको बोलने में, जिसके उच्चारण में जीभ जो है वो कंपन करती है। जैसे र, र बोलेंगे अब र, ठीक है, र, तो आगे का जो भाग है वो कंपन करेगा, तो वो गया लुंठित व्यंजन र। ठीक है, और कोई बोलेंगे क ख या कोई ट ठ, कोई बोलेंगे वो नहीं करेगा। ठीक है, लुंठित में क्या होता है, एक और इसकी पहचान है कि जो मतलब जो हमारी जीभा है वो मूर्धा से लुढ़कती है। ठीक है, मूर्धा से लुढ़ लुढ़केगी, र र आगे को आएगी। ठीक है, तो बस ये है। या तो र आप देखेंगे इसमें क्या होगा, लुंठित व्यंजन र कंपन होती है, इसको याद रखेंगे बस साधारण सा र। ठीक है, जब बचपन में गाड़ी चलाते बोलते हैं र र, जैसे र बुर्र बुर्र ऐसे करते थे र, तो र बार बार कंपन होती थी जुबान में। ठीक है, तो वो क्या है, वो हमारा लुंठित व्यंजन हो गया। ठीक है जी, उसके बाद है संभव में उपसर्ग। संभव में उपसर्ग कौन सा है? भव, सम, संभ या सम। देखो संभव में उपसर्ग, उपसर्ग कौन सा होता है? जो शब्द के पहले आते हैं। ठीक है, और जो बाद में आता है उसको क्या बोलते हैं? प्रत्यय। ठीक है, जो बाद में आता है उसको क्या बोला जाता है? प्रत्यय। और उपसर्ग क्या हो गया? जो पहले आते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या, कौन सा उपसर्ग है? सम। संभव में संभव। ठीक है, तो सम इसमें क्या होगा? उपसर्ग होगा। आगे चलेंगे, अगला हमारा प्रश्न था घुड़सवार में समास बताना था। कौन सा समास है? तत्पुरुष, द्विगु, अव्ययीभाव या द्वंद्व समास। ठीक है, तो ये भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। इसमें क्या है? घुड़सवार। घुड़सवार मतलब कि घोड़े पर सवार। ठीक है, तो ये क्या बता रही है हमें? स्थिति बता रही है। तो ये किसके अंतर्गत आता है? तत्पुरुष समास आएगा। ठीक है, तत्पुरुष में कौन सा समास होगा? अधिकरण। ठीक है, तत्पुरुष में ये कौन सा समास होगा? अधिकरण समास। ठीक है, जहां पर क्रिया के स्थान का पता चलता है। ठीक है, कारक करते हैं ना तो उसमें पता लगा स्थान का पता चलता है क्रिया कहाँ पर हो रही है, तो अधिकरण। तो यहाँ पर पर, ठीक है, घोड़े पर सवार। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ रहा है? पर। ठीक है, कहाँ पर सवार है घुड़सवार? घोड़े पर सवार, तो घुड़, ये पर, ठीक है, तो इसका सही विकल्प क्या आएगा? तत्पुरुष समास। ठीक है जी, आगे चलते हैं। आगे हमारे पास है भाषा को सबसे छोटी इकाई, भाषा की, ठीक है, यहाँ पर की कर लीजिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? वर्ण, शब्द, व्यंजन या वाक्य। बहुत ही आसान प्रश्न यहाँ पर पूछ लिया गया था और मुझे आशा है कि किसी भी विद्यार्थी का ये प्रश्न गलत नहीं हुआ होगा। ठीक है, नहीं हुआ होगा ना, क्यों? क्योंकि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? वर्ण है। ठीक है, वर्ण जो है भाषा की सबसे छोटी इकाई। ठीक है जी, चलें अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास था, अ की कोई मात्रा नहीं होती है, वह डैश में ही मिला रहता है। तो अ की कोई मात्रा नहीं होती, तो ये कहां पर मिला रहता है? वर्णमाला में, स्वर व्यंजन में, सिर्फ स्वर में, सिर्फ व्यंजन में। ठीक है, तो इसका सही विकल्प क्या होगा? डी, क्योंकि व्यंजन में मिला रहता है अ। ठीक है, व्यंजन देखेंगे उसमें मिला ही रहता है। अब देखो क ऐसे लिखा जाता है बिना अ के। ठीक है, क को जब पूरा करेंगे तो क कैसे बनेगा? तब क पूरा होगा, तो अ जो है उसमें मिला हुआ है। ऐसे ही जो जितने व्यंजन हैं उनमें अ जो मिला हुआ है। ठीक है, तो सिर्फ व्यंजनों के साथ अ मिला होता है। ठीक है, तो इसका सही विकल्प डी आएगा। उसके बाद व्यंजन का उच्चारण सदा डैश की सहायता से होता है। व्यंजन का उच्चारण किसकी सहायता से होता है? इतना आसान प्रश्न यहाँ पर भी पूछ लिया गया था। ये परीक्षक ने आपको मुफ्त के नंबर दिए हैं, ठीक है, फ्री के नंबर हैं ये। तो इसमें क्या है, व्यंजन का उच्चारण किससे होता है? स्वरों की सहायता से व्यंजन का उच्चारण होता है। तो विकल्प ए इसका सही विकल्प होगा। ठीक है जी, उसके बाद था ज का उच्चारण स्थान हमें बताना था। ज का उच्चारण स्थान कंठ है, तालु है, दंत है या मूर्धा है। तो ज बोल के देखें, ज जीवा कहां पर स्पर्श हो रही है, देखें कोई सी भी आ, किसी भी वर्ण का हमने उच्चारण स्थान देखना हो तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, खुद बोल के देखें तो आपको पता चल जाएगा कि जीभा का स्पर्श जहां पर हो रहा है वही उसका उच्चारण स्थान होता है। तो ज का उच्चारण स्थान क्या है? तालु। ठीक है, ज बोल के देखें, ज देखो कंठ, मूर्धा, तालु, दंत। ठीक है, देखो ये है ना, पहले क्या आता है, जैसे मान लो ये मुंह है, ठीक है, कंठ हो गया, ये मूर्धा हो गया, ये हो गया तालु। ठीक है, तो ज ज जो कहां पर स्पर्श हो रहा है, ऊपर, ठीक है। जीभा लगभग यहाँ मूर्धा में यहाँ पर स्पर्श हो रही है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, स्पर्श तालु में स्पर्श हो रही है, मूर्धा तो ये पीछे हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, तालु, ठीक है जी। उसके बाद है पीताम्बर कैसा शब्द है, रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ या कोई नहीं, ठीक है। अब पीताम्बर कैसा शब्द है, क्या ये रूढ़ शब्द है? नहीं। क्या ये यौगिक शब्द है? नहीं, ठीक है। तो विकल्प डी भी गलत है। तो सही विकल्प क्या होगा, सही विकल्प होगा योग रूढ़ शब्द है ये, क्योंकि योग रूढ़ शब्द क्या होते हैं, जो तीसरा अर्थ देते हैं। जैसे कि आपने बहुव्रीहि समास पढ़े होंगे, ठीक है। तो बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि शब्द का जहां पर तीसरा पद प्रधान होता है, तीसरा अर्थ निकलता है, ठीक है, बहुव्रीहि समास होता है। तो बस यहाँ पर भी उसी चीज को याद रखना है, जो शब्द अन्य शब्दों के योग से बनते हों परंतु विशेष अर्थ के लिए प्रसिद्ध होते हैं उनको योग रूढ़ शब्द कहते हैं, ठीक है। तो योग रूढ़ जैसे कि अब दो शब्दों से मिलकर बना है लंबोदर, जैसे लंबोदर लंबा उधर, ठीक है। तो इसमें अर्थ क्या निकल रहा है, तीसरा अर्थ निकलेगा। तो ये क्या हो गया यहाँ पर, योग रूढ़। तो पीताम्बर, पीताम्बर क्या होता है, पीला कपड़ा, ठीक है। पीताम्बर तो तीसरा अर्थ निकलेगा यहाँ पर, तीसरा अर्थ प्रधान होगा, ठीक है। पीताम्बर पीला कपड़ा। आगे है सुंदर का पर्यायवाची नहीं है, सुंदर का पर्यायवाची नहीं है मंजुल, चारु, रुचिर या फिर सिंधु। अब सुंदर का पर्यायवाची हमें देखना है, तो इसमें क्या है कि सिंधु जो होगा वो सुंदर का पर्यायवाची नहीं है, सिंधु, ठीक है। बाकी सुंदर के सभी पर्यायवाची है। सुंदर के वो पर्यायवाची देखें, कलित, ललाम, मंजुल, रुचिर, चरु, रम्य, मनोहर, सुहावना, चिताकर्षक, रमणीक, कमनीय, उत्कर्ष, उत्तम, सुरमय, ठीक है जी। तो सिंधु जो होता है वो सुंदर का पर्यायवाची नहीं आएगा। आगे है घन का अनेक अर्थी शब्द नहीं है, घन का अनेक अर्थी शब्द बादल, हथौड़ा, घना या गरिष्ठ। तो देखो घन बादल होता है, ठीक है, घना भी होता है घन, ठीक है, और हथौड़ा भी होता है, जो बड़ा होता है ना, बड़ा हथौड़ा, तो उसको घन बोला जाता है, ठीक है। इसमें क्या है, गरिष्ठ जो इसका इसमें इसका विकल्प नहीं होगा, मतलब घन का अनेक अर्थी शब्द क्या है? गरिष्ठ नहीं है, ठीक है। गरिष्ठ क्या होता है? वह भोजन जो पचने में कठिन हो, ठीक है। गरिष्ठ क्या होता है? वह भोजन जो कठिनता से पचे, ठीक है, मतलब कठिनता से पाच, पाचन में कठिनाई, या सीधा हम ये भी लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर हम ये भी लिख सकते हैं कि वह भोजन जो सुपाच्य ना हो, ठीक है, यहाँ पर हम सुपाच्य भी लिख सकते हैं कि वह भोजन जो सुपाच्य ना हो, आसानी से ना पचे, ठीक है, भारी भोजन भी बोला जा सकता है। उसके बाद है भूखे प्यासे में समास। भूखे प्यासे में क्या समास है? द्विगु है, द्वंद्व है, कर्मधारय है या अव्ययीभाव है। तो भूखे प्यासे में क्या कौन सा समास है? बहुत आसान ये भी था, ठीक है। यहाँ पर कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये चिन्ह से भी पता लग जाता है, ठीक है। बाकी इसकी परिभाषा भी देखेंगे इस समास की, द्वंद्व समास की, तो वहां से भी आपको पता लग जाएगा। चलें आगे, अच्छाई में कौन सा प्रत्यय है? अच्छाई में आए, अच, अच्छा, आई। देखो अच आई, ठीक है, तो इसमें क्या कौन सा प्रत्यय है? आई प्रत्यय है। अच धन आई, तो आई प्रत्यय आ गया, ठीक है जी। अगला प्रश्न हमारे पास था पुनरुक्त शब्द का उदाहरण। पुनरुक्त शब्द का हमें उदाहरण बताना था। घोड़ा बहुत धीरे धीरे, खाना पीना या सुबह शाम। तो धीरे धीरे इसमें से सही विकल्प होगा। पुनरुक्ति, पुनरुक्ति मतलब जहां पर एक शब्द की आवृत्ति बार बार होती है, ठीक है, बार बार हो एक एक शब्द की। अब देखो यहाँ पर धीरे धीरे दोनों बार एक ही शब्द रिपीट हुआ है, आवृत्ति हुई है, तो इसको पुनरुक्ति यहाँ पर बोलेंगे, ठीक है जी। उसके बाद गंगा हिमालय से निकलती है में कारक हमें बताना था, कर्म है, करण है, अपादान है या संबंध कारक है। देखो अब यहाँ पर क्या है, आपको पता है कि यहाँ पर अलगाव बताया गया है, तो अलगाव कहाँ से पता चलता है? अपादान कारक से, ठीक है। तो अलगाव मतलब कि गंगा क्या हो गई, जो गंगा नदी है वो क्या हो गई, हिमालय से, गंगा नदी हिमालय से क्या हो गई, अलग हो गई। इनका क्या हो गया, अलगाव।
ठीक है, तो इसमें क्या हो गया? अलगाव हो गया। अलगाव मतलब अलग होना, ठीक है, अलग होना, ठीक है, तो अलग होना क्योंकि गंगा हिमालय को छोड़कर निकल गई, तो अलगाव यहां पर हो रहा है, तो ये क्या है? अपादान कारक है। ठीक है जी। और आखिरी प्रश्न है, अध्यापक बच्चों को पढ़ाता है, वाक्य में क्रिया अकर्मक है, सकर्मक है, प्रेरणार्थक है या फिर उपरोक्त सभी। तो इसमें से सही विकल्प होगा अध्यापक बच्चों को पढ़ा रहा है, तो क्या है? अकर्मक है। ठीक है, अकर्मक है इसमें, क्योंकि इसमें क्या है? अकर्मक क्रिया कौन सी होती है? जिस क्रिया का फल कर्ता पर ही पड़ता है वो क्रिया। तो यहाँ पर कर्ता कौन है? अध्यापक है। तो अध्यापक पर ये जो फल पड़ रहा है, अध्यापक, ठीक है, अध्यापक यहाँ पे मुख्य है, अध्यापक कार्य कर रहा है, तो प्रभाव किस पर पड़ रहा है? कर्ता पर। ठीक है जी, तो इसलिए यहाँ पर सही विकल्प हमारे पास होगा ए। ठीक है दोस्तों, तो ये था आपका जो जेबीटी हिंदी की परीक्षा हुई थी उसके सारे के सारे प्रश्न। आशा करता हूं कि आपके प्रश्न जो मैंने बताए हैं उत्तर वही आपके भी उत्तर होंगे और आप भी अपनी परीक्षा में सफलता प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, एक बार वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, ताकि आपके मित्र जो हैं, जिन्होंने और भी जेबीटी की परीक्षा और मित्रों ने भी जेबीटी की परीक्षा दी है, वो भी इस वीडियो को देख सकें। तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी ही ज्ञानवर्धक और आपके लिए सहायक वीडियोस को डाला जाता है। ठीक है, हमेशा ऐसी ही वीडियो, आगामी परीक्षाएं कौन-कौन सी होंगी, उन परीक्षाओं में सफलता कैसे प्राप्त करें, उन परीक्षाओं की तैयारी कैसे करें, ये सारी की सारी चीज़ों पर आधारित ही हमारी वीडियो होती है। इसलिए वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए।